आज मैं आपको सिखाऊंगी मैंगो कोकुनेट बडफी बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में और बहुत ही इजी है बनाना हेलो एव्रिवान, वेलकम टो लिशा स्कूकिन अन्ड बेकिन क्लासेस कोल पाता मैं अशेफ लिशा बढ़वा, ओनर और फैकल्टी अफ लिशा स्कूकिन अन्ड बेकिन क्लासेस तो चलिए आज को रेसिपी में स्टार्ड करते हूँ तो मैंने दो मीठा आम ले लिया है और इस आम से आपको पहले प्यूरी बनाना पड़ेगा तो देखिए कैसे में पल्प निकाल के लेके आती हूँ पल्प निकाल लेने का ये सबसे आसन तरीका होता है डाइरेक्ट पल्प को निकाल के ग्राइंडर जार में डाल दीजिए तो मैंने दोनों आम से पल्प निकाल लिया है अब मैं इसमें एट करूँगी वन फोर्थ कप मिल्प और इसमें जाएगा हाफ कप चीनी अब इस तिन इंग्रेंट को एक साथ मैं फूल स्पीड में चला के एकदम पेस्ट पॉम में ग्राइंड कर लूँगी अब एक कड़ाई ले लीजिए और कड़ाई में मैं डाल दिया है वन टेबल स्पून घीर और इसमें एट करूँगी मैंगो प्यूरी और इसमें जाएगा एक कफ मिल्प पाउडर अब इन तिन चीजों को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिए अब एक हैंड हुिसकर ले लीजिए और इसको अच्छे से हुिसकर दीजिए तो यह अच्छे से मिक्स हो जाएगा अब मैं इस कढ़ाई को डाइरेक्ट बिठा दूँगी फ्लेम के उपर और इसको मिडियम फ्लेम में आपको कंटिनुएसली चलाते हुए गाड़ा करना पड़ेगा हीट ऑल्वेज आपको लो टू मिडियम में ही रखना पड़ेगा कंटिनुएसली इसको देखिए मैं ऐसे चलाते हुए गाड़ा कर लिया है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है उपर में देखिए ऐसे बड़ा बड़ा बाबल्स होके जब फटने लगेगा तब मैं इसमें एट कर दिया है वान फोर्थ कप प्रेश ग्रेटेट कोकोनट नारियल डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर दिजिए अब मैं इसमें एट करूंगी वान फोर्थ टीस्पून येलो फूट कलर अब चाहो तो कलर एट कर सकते हो नहीं तो इसको आप स्कीप भी कर सकते हो अब मैं फिर से इसमें एट करूंगी वान टीस्पून घी वान टीस्पून घी डालने से ये निचे से चिपकेगा नहीं तो देखिए ये पैने से बहुत ज्यादा गारा हो चुका है और धीरे धीरे साइट का पैन छोड़ने लगा है डो कॉंसिस्टेंसी में ये आने लग है कंटिनेसली इसको ऐसे चलाते हुए कूप करना पड़ेगा तो देखिए जब ऐसे डो कॉंसिस्टेंसी में आ जाएगा थोड़ा सा हाथ के उपर रखते इसको थंडा कर लिजिए उसके बाद इसको एक बॉल जैसा बना लिजिए देखिए हाथ में चिपक नहीं रहा है म को फॉर्म में आ गया है अब मैं फ्लेम बंद करके दो मिनिट के लिए इसको रूप टेमपरेचर में छोड़ दूँगी और एक प्लेट लेके उसके उपर थोड़ा सा घी लगा लूँगी मैं दो मिनिट के बाद देखिए ठंडा हो चुका है थोड़ा सा इसी कंडिशन में इसने मैं एट कर दूँगी वान टीस्पूल इलाची पाउडर इलाची पाउडर को इसी स्टेज में आपको एट करना पड़ेगा अब इस डो को मैं प्लेट के उपर डाल के इसको स्प्रेट कर दूँगी थोड़ा सा मोटा करके इसको स्प्रेट करना पड़ेगा क्योंकि इससे ही मैं बर्फी कट करूँगी तो देखिए इस कोया शेप दे दिजिए स्पैचुला से कीजिएगा तो हाथ में आपको गरम नहीं लगेगा और यह बहुत जल्दी से बन भी जाएगा औ और उपर में मैं थोड़ा सा ड्राइफूट डाल दूँगी अब आपके मन पसंद कोई भी ड्राइफूट से इसमें डाल सकते हो अब मैं इसको दो घंटे के लिए नॉर्मल फ्रीज में छोड़ दूँगी सेथ होने के लिए तो देखिए दो घंटे के बाद यह बिल्कु के आएगा तो पहले मैंने एक शार्फ नाइफ ले लिए और इस नाइफ से मैं पहले मर्क नगा लूँगी मार्क लगाना जरूरी है तो आपका बर्फी एक्टम प्रॉपर साइज में निकल के आएगा मार्क लगाने के बाद इसको प्रॉपर साइज में कट कर लिजिए त तो देखिए बर्फी का एजेस कितना शार्प होके निकल के आएगा तो देखिए बर्फी हमारा बिलकुल रेडी हो गया है और एजेस देखिए कितना शार्प है और इस बर्फी को आप फ्रीज के अंदर में एर्टेट करके वान विक तक रखे क्खा सकते हो बहुती मैं आपको थोड़ा सा तोड़के दिखा रही हूँ देखिए एकदम मूँ में घुल जाता है अब एक ऐसा पेपर कप लेके उसके उपर में बर्फी रखके सार्व कर सकते हो तो सर्विंग के टाइम अपका हाथों में नहीं लगेगा और देखने में भी अच्छा लगेगा एकदम प्रोफेशनल लूप आया है निकल के देखिए तो बर्फी हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है तो कैसा लगा आज में रेशिपी मुझे कमेंट पॉक्स में जरूर भेज़ेगा लिख के और नया ना रेशिपी सीखने के लिए मेरे पेज को फॉलो किजिए लाइक किजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा आज के लिए इतना ही मैं फिर मिलती हूँ और एक ना रेशिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई और टेक केर